हलो दोस्तो टूडेश्टोक मार्केट में एक बाद फीटर स्वागा थे दोस्तो आज हम ऐसे स्टोक पर बात करें वाले हैं जो कि FMG से बिलोंग करते हैं और इस स्टोक कि मेरे यूटीचिंग से सबसाइब की जिएगा था कि मेरे जो भी विटिवले टेस्ट को उसका नोटिफिकेशन आप दोको मिल जाएगा दोस्तो मैं डेली बेस कुछ ऐसे स्टोक लेकियाता हूँ जो कि आपको लॉंग टर्म प्लस ओटम दोनों में आचाकासा मुनाफ़ा दे सकें तो दोस्तो हम आप उसे बात कर रहे हैं हिंदुस्तान फोट्स लिमिटेड के रिकार्डिंग अगर मैं इसका आज की टेडिंग सेस्टन की बात करें ताब देख सकते हो कि इस स्टोक में लगवा एक परसंट का हमें गिरावर्ट ही देखने को मिल रहा है पिछले वार्ट के बात करेंगे तब देख सकते हो पिछली वार्ट में इस स्टोक में लगवा हमें लगवा हाःप परसंट के आजप एकसो अब वाउस परसंट से अबोब का अभी हमें रहे देखने मिल रहा हैं जो कि काफी strong है दोस्तों यहीं कि पिछले 6 महीने में अपने shareholder को पत्ती बना चुक है दोस्तों इतना जबरदस तरीके से इसने return दिया है वहीं अगर मैं पिछले एक साल की बात करेंगे तब देख सकते हो कि पिछले एक साल में इस इस्टों में लगए 141% से above का में rally देखने हो मिल रहे हैं जो कि काफी जबरदस्त है कि जैकपोर्ट के तरह इस टोक ने return दिया है वहीं बात करेंगे पिछले 5 एर का तब देख सकते हो पिछले 5 साल में इस टोक ने यहीं कि स्टोक लगबग दोज़ए 19 में लेस्टिट हुआ तो अगरस में वहां से इस टोक का हमें चार्ट टेक्न हमें return देखने को मिल रहा है तो चलिए दोस्तो हमें इस टोक से लेटे कुछ और information देखते हैं then इसका important support and resistance का बात करेंगे आज के दिन था हमें आज के दिन इस टोक में काफी जबरदस्त तरीके से हमें delivery देखने को मिल रहा है आप लोग यहां पर देख सकते हो कि आज के द पर बोली से लोगोंने मुझे लगता है कि आने मले दिनों में इस टोक में फिर से एक आच्छा कासा दुफानी रही देखनों को मिल सकता हैं वहीं बात करेंगे इस टोक का 52 लो एन हाई का तब देख सकते हो लबद 380 रुपे के पर टेट कर रहा था लास्ट येर और वहां के बात करें था हमें आज के दिन कोई खास करेक्शन नहीं देखने को मिला है और इस टोक लगबग 600 के तरफ जाते होगे हमें देखने को मिल रहा है तो definitely आने वाली दिनों में इस टोक में हमें तुफानी रही दिख से देखने को मिल सकता हैं क्योंकि अगर डिलिबरी के ब प्रोफिट से लेड़ रहते हैं यहां पर हमें data अविलेबल नहीं है एंसे की साइट पर हम देखेंगे money control की साइट पर तो यहां पर देखने को मिल रहा है जो कि face value के बात करेंगे तो यहां पर हमें 10 रुपए देखने को मिल रहा है दूस्तों वहीं सेक्टर के peer ratio के बात क इस स्टोक का peer ratio काफी हाई हमें देखने को मिल रहा है इस वज़े से थोड़ा से रिस्की लगता है स्टोक लेकिन बात करें जिस तरीके से हमें डेलिवरी लगवा 57% का हमें डेलिवरी आज की दिन दोस्तों कमाल का जबर्दस तरीके का वहीं बात करेंगे अगर मैं इस स्टोक का अगर December quarter से related अगर कुछ information देखते हैं उसका बात इसका एक important support level की बात करेंगे तो यहाँ पर अगर बात करें इसका sales related यहाँ पर देख लेते हैं दोस्तों तो यहाँ पर आप लुग देख सकते हो कि यहाँ पर हम इसका Ñगर बात करेंगे दिसंबर करते हैं यहाँ पर हमें December quarter का result अभी declared नहीं हो आए जिसको व्योंसे यहाँ पर हमें नहीं देखने हो मिल रहा है यहाँ हमें September quarter का ही result हमें देखने को मिल रहा है वहीं बात करेंगे तहीं यहाँ पर September quarter में company ने बहुत ही जबरदस तरीके से sales दिखाया था जिसको इसे बात करें net profit था अल्मोस्ट हमें according to June quarter almost हमें double देखने को मिला था September quarter में और यहीं expectation है कि हमें December quarter का result भी कापी जबर्दास तरीके से में देखने को मिल सकता है इस stock में अगर December quarter के result हमें आचा कैसे देखने को मिला था दोस्तों definitely इस stock में फिर से में rally देखने को मिल सकता है तब चाहो तो इस stock पर focus बना के रख सकते हो वहीं बात करेंगे result surplus से यहाँ पर देख सकते हो company ने result surplus भी कापी जबर्दास तरीके से मेंटेन कर रहे हैं वहीं बात करेंगे debt का तो यहाँ पर other liability level हमें 155 crore का में देखने को मिल रहा है जो कि यहाँ पर rent liability level 200 के approach में में देखने को मिल रहा है वहीं बात करेंगे fix asset के तक company जबर्दास तरीके से year by year quarter by quarter यहाँ पर fix asset हमें increase होते होगे देखने मिल रहा है company के पास यहाँ पर में start दोना चाहूंगा दोस्तों वहीं बात करते हैं इस store में क्या FI की holding है तो वह भी data एक बात देखने कोशिस करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हो प्रमोटर का holding almost हमें 63% के आसपर में holding देखने को मिल रहा है जो की काफी strong है वहीं बात करेंगे FI की holding की तो लबाश साढ़े 6% से above का holding है दोस्तों वहीं डी आई की हम बात करें तो लबाश साढ़े इस टो की price की तो हमें इस price से थोड़ा सा बात करें तो हम अगर December quarter का result के इंतिजार कर लेते हैं अगर इसका हमें December quarter के result अगर हमें आच्छा कर साथ देखने को मिलेगा तो definitely इस टोक हमें 750 को cross करके आगे जाते हुए देखने को मिल सकते हैं क्योंकि दोस्तों आप देख सकते तो कि अभी तका जो stock record रहा है वो काफी जबर्दस तरीके का रहा है और उमीद यहीं है कि आगे भी हमें December quarter के बाद हमें इस stock में एक तुपानी rally फिर से देखने को मिल सकते हैं तब चाहो तो इस stock के अपर आप लोग से बोलना चाहूँ को कि इस stock में invest करने से पहले एक आप लोग इसमें एंटर किजिए वहीं बात करने कि इसका एक important support label का तो हमें level 1350 के आजपस का important support label देखने को मिल रहा है हाला कि मुझे नहीं लगता है कि इस stock के price में फिर से इस label पर हमें देखने को मिल सकता है इस stock के price की बात करता है हमें आने माले दिनों में हमें 1750 को cross कर के आगे जाते हुए देखने को मिल सकता है तो दोस्तों उमेद करतों को वीडियो अच्छा लगा है अच्छा लगा है अच्छा लगा पिलीज मैं you teaching subscribe की जगा तक मेरे जो भी वीडियो के लिटेस को उसका notification आप तो को मिल जाएगा ओके दोस्तों thank you bye